क्योंकि परमानेंट machine आपकी बंद नहीं हुई है, आप काम कर रहे हैं, machine आपका चल रहा है, अचानक बंद हो जाता है, फिर चलेगा, फिर बंद हो जाएगा। जैसे वीडियो में आप देखे हैं। दोस्तों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर मदन लाल भास्कर, आप देख रहे हैं SHIL INSTITUTE का फ्री ट्यूटोरियल। आज का हमारा विषय है agarbatti के machine में एक नई समस्या है, जो ये समस्या बहुत कम देखने को मिलती है। ये समस्या बहुत कम देखने को मिलती है और ये समस्या थोड़ा से आ, उलझा हुआ समस्या है, जिसको कहते हैं कॉम्प्लिकेटेड समस्या होता है। तो इस समस्या को आप तभी समझ पाएंगे जब हमारे सब्सक्राइबर व्यूअर्स के द्वारा जो भेजा गया वीडियो को हम आपको दिखाएंगे, तभी आप देख पाएंगे कि किस तरीके से ये नई समस्या जो है, ये रेयर समस्या होती है। तो सबसे पहले हम आपको वीडियो दिखा देते हैं, तो आप पहले वीडियो देख लीजिए।
ये आप देख रहे हैं, ये देखिए machine चल रहा है, सेंसर में आ रहा है। ये अब अब जो है ये बंद हो गया है, चलते चलते बंद हो जाता है एकदम। ये देखिए बंद हो जाता है। और यहाँ से जो है ये moter जो है, ये आप देख पा रहे होंगे, नहीं दिख पा रहा है, यहाँ से आवाज़ आता है, यहाँ से, यहाँ से। कल चलते चलते ऑटोमेटिक जो है बंद हो गया था। और जब मैंने इसको खोला तो यहाँ से कचरा कुचरा मैंने साफ करके फिर चेक किया तो यहाँ से चलता है, ये चलता है, लेकिन वो घूमता नहीं है। ये वाला जो है आप जब हाथ से घुमाते हैं तो घूमता है। आ, ये, लेकिन हम यदि इसको ऐसे करते हैं, ये ये चल रहा है अभी, ये चल रहा है, ये अपने आप बंद हो जाता है। ये।
तो देखा आप लोगों ने, ये जो machine में जो समस्या है, और समस्या हम साधारण भाषाओं में, साधारण शब्दों में यदि बयान करें इसका, तो ग्राहक ऑडियो से भी बताया रहा है, हम वीडियो में देखे हैं कि ये प्रॉब्लम उसका अचानक आई है और इसका मेन moter जो है चलते चलते बीच में स्टॉप हो जाता है, चलेगा कुछ समय और स्टॉप हो जाएगा। यानी जो समस्या आ रही है ये कभी-कभी आ रही है समस्या, बीच-बीच में आ रही है। तो ये जो कभी-कभी समस्या आने का है, ये जो समस्या है ये बहुत ख़तरनाक होता है। यदि एक बार falt हो गया, करंट ही नहीं आ रहा है, तो आदमी को समझ में आता है चलो करंट नहीं आ रहा है तो उसका सलूशन देख लेते हैं। लेकिन यदि बीच में ठीक चल रहा है, कभी-कभी रुक जाता है, काम उसका प्रोडक्शन उसका थम जाता है, रुक जाता है, उसमें वो काफ़ी डिस्टर्ब हो जाता है, तब ये कॉम्प्लिकेटेड कहला जाता है। क्योंकि आप काम कर रहे हैं कि वो फिर उसको थोड़ा से मूव करा देता है moter को, गियर बॉक्स को, तो फिर उनका machine चलने लगता है, फिर चलते चलते फिर बीच में स्टॉप हो जाता है। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम इसका जो drive है उसमें प्रॉब्लम है। तो प्रॉब्लम इसका पूरी तरीके से प्रॉब्लम नहीं है, वो धीरे धीरे स्टार्ट हो रही है प्रॉब्लम होना, यानी drive पूरी तरीके से ख़राब नहीं हुआ है। जो कंट्रोल कार्ड होता है, जो आउटपुट moter को आउटपुट देता है, वो जो कार्ड होता है उसको हम कंट्रोल कार्ड कहते हैं। तो कंट्रोल कार्ड इनका ख़राब होने वाला है धीरे धीरे करके। बीच में जब वो ठंडा होता होगा, drive थोड़ा सा ठंडा होता होगा, करंट आ रही है, drive अपना काम कर रहा है, उसके बाद हो सकता है drive गर्म होने पे या हीट होने पे कार्ड में फिर थोड़ा से लोड बढ़ने के कारण से फिर वो ट्रिप कर जा रहा है, यानी कार्ड ख़राब की ओर इशारा कर रहा है। तो यदि आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं, जो आप वीडियो भेजें हमें, यदि आप देख रहे हैं तो आपसे यही सजेशन है, आपके drive में ज़्यादा ख़राबी ना आए और आपके प्रोडक्शन में नुकसान ना हो, क्योंकि जो भी लेबर आप लगाएंगे उसको तो आपको देना पड़ेगा, चार्जेस तो देना पड़ेगा। आपकी machine चले या ना चले, आपका ब्रेकडाउन हो या कुछ भी हो, उनको उनसे मतलब नहीं है, उनको पेमेंट से मतलब है। तो आप जो है घाटा सहते रहेंगे तो ये नुकसान हो जाएगा आपके लिए। तो सबसे पहले यदि इसी तरीके से आप चलाते रहेंगे, अचानक कुछ और ज़्यादा ब्रेकडाउन हो गया और आपकी drive में ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी तो दिक्कत हो जाएगा। उससे पहले आप drive को किसी भी जो drive का काम करता है उस इलेक्ट्रीशियन को दिखाइए और उसको जो कार्ड होता है, जो कंट्रोल कार्ड है, उसमें क्या-क्या प्रॉब्लम है, क्या उसमें चीज़ उड़ा है, क्या चीज़ें उसमें लगाना है, वो समझ पाएगा। तो उसको आप दिखाइए, वो आपको एग्जैक्ट बता देगा कि प्रॉब्लम क्या है। उसको आप repairing अगर हो सकता है तो repairing करा लीजिए, नहीं हो सकता है तो नया कार्ड उसमें लगा करके आप machine को चालू कर सकते हैं। तो ये तो रही आपकी समस्या का समाधान। यदि आप हमारे वीडियो में पहली बार आए हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बटन को प्रेस करके रखिए, ताकि इसी प्रकार की आने वाली सारी महत्वपूर्ण जानकारी वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और मुझे इजाज़त दीजिए, आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं अगले वीडियो पे अगले टॉपिक को लेकर के। तब तक के लिए नमस्कार।